Welcome to Ishani videos. Naagin season 4 तो आप सब देखना ही चाहते होंगे और आप सबके लिए बहुत बेहतरीन खबर है। नागिन सीजन 4 के अंदर आप सबके फेवरेट कैरेक्टर्स की री एंट्री होने वाली है और यहां पर फिनाले तो इतना धमाकेदार होने वाला है और साथ ही साथ एक नए सीजन का भी आगाज होने वाला है। अब क्या खास है, चलिए सारी बातें हम आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा प्रोवाइड कराते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं नई री एंट्रीज की, जो आखिर में यहाँ पर कैरेक्टर्स पहले थे वो फिर से आपको नजर आने वाले हैं। नागिन सीजन 4 का अंत काफी ज्यादा बेहतरीन तरीके से किया जाने वाला है, जिसके अंदर आप सबको आपके सभी फेवरेट एक्ट्रेसेस जो कि दिखाई दी थी पहले और इसके बाद में जो एक्टर हैं वो सभी नजर आने वाले हैं। यानी यहां पर सिर्फ जैस्मिन भसीन को छोड़कर बाकी सभी एक्टर्स आपको दिखाए जाएंगे और साथ ही साथ आप सबके सामने एक और सबसे बड़ा ट्विस्ट लाया जा रहा है नागिन सीजन 4 के फिनाले के दौरान। अभी ऐसा बताया गया है कि नागिन सीजन 5 का आगाज ही नागिन सीजन 4 के दौरान कर दिया जाएगा। यानी यहां पर जैसे ही नागिन सीजन 4 का अंत होगा और नागिन सीजन 5 की शुरुआत होगी इसी के दौरान होगी। आपको चलिए हम आपको पूरी तरह से समझा देते हैं। यहां पर आपको देखने को मिलने वाला है नागिन सीजन 4 का फिनाले और उसके आसपास यहां पर ऐसी बातें बताई गई हैं कि कई सारे एक्टर और एक्ट्रेसेस उसके अंदर दिखाई देने वाले हैं जो कि नागिन सीजन 4 में अभी तक नहीं दिखाई दिए, जिनमें से एक नाम सामने आ रहा है हिना खान का और कई, कई सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि नागिन सीजन 5 में दिखाई देने वाले हैं, वो भी इसका पार्ट हो सकते हैं। अभी यहां पर नागिन सीजन 4 का फिनाले पूरी तरह से जैसे सामने आएगा और आगाज भी उसी तरह से कर दिया जाएगा। यानी यहां पर नागिन सीजन 4 खत्म होते ही नागिन सीजन 5 को उतारने की तैयारी कर ली गई है। अब यहां पर हिना खान की तरफ से अभी कोई भी ऑफिशियल बयान तो नहीं आया है कि वो सच में नजर आने वाली है, लेकिन ऐसा बताया गया है कि नजर आ सकती हैं। तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड है खबर सुनकर कमेंट करके जरूर बताना और एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा प्रोवाइड कराते रहें। Thank you.